नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका हमारे YouTube channel में स्वागत है। तो दोस्तों आज है 19 अक्टूबर और आज के SSC CHSL के FIRST SHIFT का एग्जाम समाप्त हो चुका है। तो कौन-कौन से प्रश्न आज के शिफ्ट में पूछे गए, बिल्कुल 100% रियल प्रश्नों का सटीक ANALYSIS किया जाएगा। यदि आप भी एग्जाम देने के लिए जाने वाले हो तो कौन-कौन से प्रश्न कहां-कहां से पूछे जा रहे हैं, कंप्लीट जानकारी आज के इस वीडियो में आपको मिलेगी। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। देखिए बच्चों की तरफ से जो हमारे पास प्रश्न भेजा गया है उनमें से एक प्रश्न आया है कि द इनहेरिटेंस ऑफ लॉन्स के लेखक कौन है, पुस्तक है ये। तो देखिए इसका जो सही उत्तर है वह है किरण देसाई। ठीक है, तैयार कर लीजिए। और आपको पहले से मैं बता चुका हूं कि पुस्तकों से जुड़ा हुआ कोई ना कोई प्रश्न आपके सभी शिफ्टों में पूछा जा रहा है। तो द इनहेरिटेंस ऑफ लॉन्स के लेखक कौन है, किरण देसाई। ठीक है, तैयार कर लीजिए आप इसको। अगला प्रश्न यहाँ पर पूछा गया कि राइबोसोम की फैक्ट्री किसे कहा जाता है। इसका सही उत्तर है केंद्रका। ठीक है, केंद्रका को राइबोसोम की फैक्ट्री कहा जाता है। अब आपको पता है कि साइंस से जुड़े हुए प्रश्न आपको जरूर देखने को मिलेंगे। इस प्रकार कुछ यहां से प्रश्न और बन सकते हैं, जैसे कोशिका का पावर हाउस किसे कहते हैं, इसका सही उत्तर है माइटोकॉन्ड्रिया। ठीक है, तो माइटोकॉन्ड्रिया को यहां पर आ, आपका कोशिका का पावर हाउस कहते हैं। इसी प्रकार प्रोटीन की फैक्ट्री या फिर प्रोटीन की कोशिका का इंजन किसे कहते हैं, तो इसका सही उत्तर है राइबोसोम को। ठीक है, तो इसे आप तैयार कर लीजिएगा। यह प्रश्न भी आने वाले एग्जाम के लिए बेहद महत्वपूर्ण हो सकते हैं आपके लिए। अब दोस्तों यहां पर आपको बता दें कि कुछ प्रश्न यहां पर पूछे गए, बच्चों ने जैसा बताया था, हालांकि उन्होंने ये नहीं बताया कि कौन-कौन से प्रश्न आए थे। तो देखिए आविष्कार से जुड़े हुए प्रश्न आपको देखने को मिले थे, जो आविष्कारक हैं, सबसे महत्वपूर्ण आविष्कार हुए हैं उनके आविष्कारकों के नाम। इसके अलावा मानव शरीर के बारे में कुछ प्रमुख तथ्य से जुड़े हुए प्रश्न यहाँ पर पूछे गए हैं। पशुओं तथा पौधों में पोषण रोग जो होता है उनको लेकर भी प्रश्न पूछे गए हैं और उनके कारण, जो पशुओं तथा पौधों में पोषण रोग होते हैं उनके रोग और उनके कारण के बारे में प्रश्न यहाँ पर पूछे गए हैं, या फिर ऐसे प्रश्न आगे पूछे भी जा सकते हैं। विटामिन तथा वसा से जुड़े हुए प्रश्न आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, ऐसे प्रश्न शायद आए हैं यहाँ पर। इसके बाद दोस्तों एक प्रश्न यहाँ पर शायद पूछा गया है कि जीएनपी का फुल फॉर्म, ठीक है, तो इसका विस्तृत रूप होता है ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट। ठीक है, तो इसे आप तैयार कर लीजिए। ऐसे भी प्रश्न आपको देखने को मिलते हैं। जो भी आपका जीडीपी वगैरह हो गया, टैक्स वगैरह हो गया या फिर जीएसटी वगैरह हो गया, इनके जो फुल फॉर्म होंगे ये भी आपको देखने को मिल सकते हैं। एक प्रश्न यहां पर बच्चों ने भेजा है कि पूछा गया कि ग्लोबल शांति सूचकांक 2019 में भारत की रैंक क्या है। इसका सही उत्तर है 141वीं, यानी कि 141st यहां पर रैंक थी भारत की ग्लोबल शांति सूचकांक 2019 में। अब इसमें प्रश्न बन सकता है कि इस सूचकांक में पहला स्थान किसे प्राप्त हुआ था, तो इसका सही उत्तर है आइसलैंड को। ठीक है, तो पहला स्थान आइसलैंड को प्राप्त हुआ था। टोटल इसमें लगभग 161 देश शामिल हुए थे और इस सूची में 141वां स्थान भारत का था। तैयार कर लीजिएगा इसको, प्रश्न इंपॉर्टेंट है। एक प्रश्न यहां पर पूछा गया कि ध्वनि निम्न माध्यमों में से किसमें यात्रा नहीं कर सकती है। तो दोस्तों चार जो ऑप्शंस थे, आपको पता होना चाहिए कि जो ध्वनि है वह निर्वात में नहीं चलती है, यानी कि यात्रा नहीं कर सकती है, इसका विस्तार ध्वनि का नहीं होता है निर्वात में।
अगला यहाँ पर एक प्रश्न इंग्लिश से पूछा गया, एक सिनोनिम्स, ठीक है। तो आपको पता है कि इंग्लिश में synonyms, antonyms, one word substitution, fill in the blanks, correct incorrect, spellings correction, ऐसे जो प्रश्न होंगे वह आपको जरूर इंग्लिश में देखने को मिलेंगे। तो एक प्रश्न यहाँ पर पूछा गया सिनोनिम्स में ऑब्स्ट्रैक्ट का। तो देखिए ऑब्स्ट्रैक्ट का जो सिनोनिम्स होता है वह होता है हिंडर, ठीक है। तैयार कर लीजिएगा, ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट होते हैं, प्रश्न ऐसे रिपीट भी होते रहते हैं। एक सिनोनिम्स यहाँ पर और पूछा गया डेमोलाइज का। तो देखिए डेमोलाइज का जो सिनोनिम्स होता है वह होता है रुइंस, ठीक है। तैयार कर लीजिए, ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है काफी। प्रश्न आपको बता दिया कि रिपीट भी हो सकते हैं। एक प्रश्न यहाँ पर पूछा गया एक एंटोनिम्स, एंटोनिम्स ये पूछा गया कि प्रोटोटाइप। अब प्रोटोटाइप का एंटोनिम्स जो होता है वह होता है रियलिस्टिक, ठीक है। इसके अलावा भी वहां पर ऑप्शन दिए गए थे, हालांकि और भी यहां पर बहुत सारे इसके मीनिंग्स होते हैं, तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं आपको पूरा यहां पर जितना भी इंपॉर्टेंट आपका सिनोनिम्स, एंटोनिम्स, वर्ड सब्स्टिट्यूशन वगैरह आता है जो आने वाले एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण होता है, आप कमेंट कीजिएगा, मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। एक एंटोनिम्स यहां पर और पूछा गया मोरोस का। तो देखिए मोरोस का जो एंटोनिम्स था वह है हिलेरियस, ठीक है। तैयार कर लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, काफी बार यह प्रश्न पूछा भी गया है एग्जाम में। इसके बाद यहां पर एक वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का क्वेश्चन दिया गया, one who does not care of literature और आर्ट। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होता है वह होता है फिलिस्तीन, ठीक है। तो जो फिलिस्तीन है वह इसका बिल्कुल सही उत्तर है, इसे भी आप तैयार कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट है, ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं। एक प्रश्न यहां पर पूछा गया, हालांकि इस प्रश्न को लेकर कंफ्यूजन था थोड़ा सा कि प्रश्न आया है या नहीं आया है, फिर भी आपको बताना बहुत जरूरी है क्योंकि प्रश्न इंपॉर्टेंट है। ब्रांड वित्त राष्ट्र रैंकिंग 2019 में भारत की रैंक क्या है? तो इसका जो सही उत्तर है वह है सातवीं, यानी कि सेवेंथ रैंक भारत को इस सूचकांक में, इस रैंकिंग में मिली हुई है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर जो प्रश्न थे वह राज्य का प्रसिद्ध त्योहार जैसे हैं, नृत्य हो गया, राज्यों के जो फेमस नृत्य होते हैं उनसे जुड़े हुए प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। राज्यों की जो प्रमुख भाषाएं होती हैं वह प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। संविधान हो गया, संविधान से जुड़े हुए प्रश्न आपको जरूर देखने को कोई ना कोई मिल जाएगा। फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो से आपको कोई ना कोई प्रश्न जरूर मिलेगा क्योंकि साइंस यहाँ पर बहुत ही टफ पूछा जा रहा है। हालांकि कुछ प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट आते हैं यहाँ पर। एक प्रश्न पूछा गया कि हाल ही में रविन्द्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार 2019 किसने जीता है? आपको पता है कि यहां पर जो पुरस्कार विजेता है 2019 में, वह प्रश्न बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एक दो प्रश्न आपको जरूर मिलेंगे। तो देखिए ये पुरस्कार जीता है 2019 का राणा दास गुप्ता ने, ठीक है। तो इसे आप तैयार कर लीजिए, ये प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट है, ऐसे प्रश्न आपको देखने को मिल जाएंगे।
एक प्रश्न यहाँ पर रीजनिंग से पूछा गया कि यदि 20 पारियों का औसत बावन है, 18 पारियों का औसत 50 है, तो यदि कम, यदि सबसे कम तथा सबसे ज्यादा पारियों का अंतर 100 हो। अब दोस्तों यहाँ पर कंफ्यूजन था कि यहाँ पर पूछा एक्चुअली क्या गया है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो बच्चों ने बताया है उसके अनुसार मैं इसका राइट आंसर बता देता हूं। यहाँ पर दोनों पारियां शायद बतानी थी कि यहाँ पर सबसे कम सबसे ज्यादा पारियों का जो अंतर है 100 का है, तो ये पारियां कौन-कौन होंगी। तो देखिए दोस्तों, अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पर पारियों के बीच में दो का डिफरेंस है, दो माइनस हो रहा है। अगर यहाँ पर आप औसत का देखोगे तो औसत में भी दो का डिफरेंस हो रहा है, यहाँ पर बावन औसत है, यहाँ पर पचास औसत है। अब दोस्तों जब आप इसे ध्यान से देखोगे तो यहाँ पर जो बीच का अंतर होगा इसके, अब जरा मल्टीप्लाई सिस्टम इसका एक ट्रिक होता है, लेकिन दोस्तों अगर आप इसे देखोगे तो आपका जो आंसर होगा वह निकलकर आएगा 120 और 20, ठीक है। यानी कि सबसे कम पारी आपकी 20 होगी और सबसे जो ज्यादा पारी होगी वह होगी 120। तो यहां पर आपका ऑप्शन देख लीजिए कि एक सौ बीस कॉमा बीस था या बीस कॉमा एक सौ बीस था, ठीक है। तो ये आपका 20 और 120 जो होगा यह सबसे कम और सबसे ज्यादा पारी होगी इसकी, ये बिल्कुल इसका राइट आंसर है। एक प्रश्न यहां पर पूछा गया कि एक से लेकर 1000 तक की संख्याओं में कितनी बार यूनिट डिजिट 9 है, ठीक है। अब दोस्तों यहां पर देख सकते हैं कि अगर यूनिट डिजिट की बात की जाए 9 की, तो 1 से लेकर और 10 तक के बीच में, सॉरी 1 से लेकर और 100 तक के बीच में 9 कितनी बार आता है यूनिट डिजिट में, 10 बार आता है, ठीक है। अगर आप काउंट करोगे, यूनिट डिजिट की बात की जा रही है यहां पर दोस्तों, अगर टोटल यहां पर क्या आता तो फिर बहुत सारा 9 हो सकता था, क्योंकि 91 की लाइन में बहुत सारा हो जाता, ठीक है। लेकिन यूनिट डिजिट की बात की जा रही है, यानी कि अगर कोई संख्या लिखी है आपकी 99, ठीक है, तो इसमें जो सबसे पीछे वाला डिजिट होता है ये यूनिट डिजिट कहा जाता है। तो सबसे पीछे संख्याओं में वह यूनिट डिजिट है। तो कितनी बार आता है 1 से 1000 तक की, तो देखिए 1 से लेकर 100 तक की संख्याओं के बीच में आता है यूनिट डिजिट 9 10 बार। अब अगर इसी प्रकार आगे देखोगे तो यहां पर 1000 तक पहुंचने में कितना हो जाएगा, इंटू 10, मतलब 100 बार, ठीक है। तो इसका जो सही उत्तर है वह है 100, 100। तैयार कर लीजिए आप इसको। इसके अलावा एक प्रश्न यहां पर पूछा गया कि ए किसी कार को 18 दिनों में कंप्लीट करता है, बी उसी कार को 12 दिनों में कंप्लीट करता है, तो दोनों ने यदि 6 दिनों तक मिलकर साथ कार्य किया तो बचा हुआ कार्य बी कितने दिनों में कंप्लीट करेगा। तो देखिए इसका जो काम करने का है वह है एक बटे अठारह हो गया, इसका हो गया बी का हो गया एक बटे बारह हो गया। अब छह दिनों तक दोनों ने मिलकर कार्य किया तो ऊपर छह छह हो जाएगा, एक बटे तीन और एक बटे दो इसका बन गया। देखने ध्यान से देखोगे तो एक बटे तीन और एक बटे दो इसका बन गया, ठीक है। इस प्रकार दोनों ने छह दिनों तक काम किया। तो अगर आप जब इसे सॉल्व करोगे, ठीक है, रिमेनिंग कार्य निकाल के, तो आपका आंसर निकल कर आएगा दो, यानी कि शेष बचा हुआ कार्य आपका भी दो दिनों में कंप्लीट कर लेगा। तो इसे आप तैयार कर लीजिए यहां से। ऐसे प्रश्न आपको इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, बहुत बार एग्जाम में पूछे भी जाते हैं।
एक प्रश्न पूछा गया कि सुनीता लड़कियों की एक पंक्ति में दोनों छोर से ग्यारहवें स्थान पर है, पंक्ति में कितनी लड़कियां हैं? तो देखिए, अगर आपको ऐसे प्रश्न मिलते हैं कि दोनों छोर से सेम नंबर की रैंकिंग दिखाई जाती है तो बड़ा ही सिंपल तरीका होता है इन्हें सॉल्व करने का। देखिए, मान लो एक ये हमारी पंक्ति बैठी है, इसमें जस्ट मिडिल में सुनीता बैठी है। अब इधर भी ग्यारहवें नंबर पर है, इधर भी ग्यारहवें नंबर पर है, ठीक है। अब 11 प्लस 11, क्योंकि दोनों तरफ का ग्यारहवें ग्यारहवें स्थान पर है, प्लस कर लिया। लेकिन अब जब इधर से भी ग्यारहवें नंबर पर काउंट करेंगे, इधर से भी ग्यारह नंबर, यानी कि दोनों में ग्यारह ग्यारह नंबर पर काउंट हो रहा है, यानी कि सुनीता को दो बार काउंट किया जा रहा है। तो सुनीता को केवल एक बार काउंट करना है, दो बार काउंट नहीं करना है, तो इसलिए यहां पर एक को माइनस कर देंगे, क्योंकि एक हमने ज्यादा बार काउंट कर रखा है यहां पर। तो ग्यारह ग्यारह बाईस हो गया और बाईस में एक घटा दिया तो कितना आ गया, इक्कीस, ठीक है। तो इससे आप देख लीजिए आपका जो इक्कीस है बिल्कुल यहां पर राइट आंसर निकल कर आएगा। तो दोस्तों आज हमें कुछ इतने ही प्रश्न यहां पर मिल पाए हैं। जैसे ही हमें आगे कुछ और प्रश्न मिलेंगे हम आप सभी तक जरूर प्रोवाइड कराएंगे। तो ऐसे प्रश्न और सटीक इंफॉर्मेशन भर्तियों से जुड़ी हुई पाने के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाले घंटी के बटन को क्लिक करके ऑन कर लीजिए, ताकि आने वाले सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। Thank you so much, धन्यवाद।